पर्ल फार्मिंग बिजनेस कैसे शुरू करें? मोती की खेती काफी अच्छा बिजनेस आप्षिन है आज भी ज्यादातर लोग इस बिजनेस के बारे में जानते तक नहीं है लेकिन पिछले कुछ साल में इस पर फोकस बढ़ा है गुजरात के इलाखों में इसकी खेती से किसानों को काफी फायदा हुआ है वहीं ओडिशा और बैंगलूरू में भी इसका अच्छा स्कोप है मोती की खेती में कमाई भी अच्छी होती है मोती की खेती के लिए किन चीजों की आविश्यक्ता होगी? मोती की खेती के लिए आपको एक तालाव, सीब जिससे मोती तयार होता है और ट्रेनिंग, इन तीनों चीजों की जरूरत होती है मोती की खेती के लिए ट्रेनिंग अगर आप ये बिजनिस करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले जानना होगा कि मोती की खेती होती कैसे है अब इसके लिए आपको ट्रेनिंग की जरूरत होगी जबकि तयार होने के बाद एक सीप से दो मोती निकलते हैं और एक मोती कम से कम 120 रुपे में बिखता है अगर कॉलिटी अच्छी हुई तो लगबग 200 रुपे से भी ज्यादा की कीमत मिल सकती है अगर आप एक एकर के तालाब में 25,000 सीपियां डालें तो इस पर लगबग 8 रुपे का खर्च आता है इस बिसनेस के लिए सरकार भी आपकी मदद करती है आपके इंवेस्मेंट पर सरकार से आपको 50% तक की सबसेडिम विल सकती है कैसे करें शुरुवात इस बिसनेस को शुरू करने के लिए आपको सबसे पहले एक फार्म बनाना होगा जिसमें तालाब या फिर कल्चर यूनिट हो इसके बाद आपको उसमें मसल या परल ओस्टर का बीज डालना होगा ओस्टर को प्री कल्चर के लिए तयार किया जाता है उसके बाद आइस्टर का implantation या फिर grafting करनी होगी बाद में आपको इसे post operating में रखना होगा इसके लिए nylon back का इस्तमाल आप कर सकते हैं post operating के बाद आपको इसे box में बंद करके रसी से लटका कर तालाब में रखना होगा 12-15 महीने के बाद harvesting आप कर सकते हैं इसके लिए आप metal tissue से pearl को wax से बाहर निकाल सकते हैं मुनाफ़ा कितना होगा pearl farming में आप अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं आपके farm में जितना production हो आपको लगवग 10-30% तक के production पर profit हो सकता है marketing कैसे करें आज के समय में बहुत लोग मोती की खेती करने में लगे हैं left house से भी contract ले सकते हैं तो आज इस वीडियो में हमने आपको कम investment में ज्यादा मुनाफ़ा देने वाले business के बारे में बताया जिसके लिए सरकार subsidy भी दे रही है ऐसे में आप भी अपना pearl farming का business शुरू करें और कमाएं अच्छा मुनाफ़ा अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंदा है तो लाइक और शेयर करें और ऐसे और business ideas के लिए हमें comment करके ज़रूर बताएं ओकी क्रेडिट, business ओकी है